Hello, welcome to the Rahman chemistry academy. आप सबका वेलकम करता है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम लोग सीरीज़ पे चल रहे हैं। अभी हम लोग सॉलिड स्टेट पे बात कर रहे हैं। कुछ वीडियोस मैंने ऑलरेडी डाल चुके हैं। आज का मेरा टॉपिक है सॉलिड स्टेट के बारे में। Basically crystal crystal structure of ionic solids के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप ionic solids के बारे में जानते हैं कि उसके अंदर एक केटायन और एक एनायन होता है, उनके बीच में आयनिक इंटरेक्शन होते हैं। उसको थ्री डायमेंशन लैटिस में आपने स्टडी ऑलरेडी कर चुका है, कर चुके हैं। मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ प्रीवियस वीडियो में। अब हम आगे आते हैं। देखिए एक्चुअली आज का मेरा टॉपिक ये है कि हम वॉइड्स जो प्रेजेंट होता है, जैसे आपने जान पढ़ा था कि टेट्राहेड्रल वॉइड्स, यहाँ पे देखिए मैंने डायग्राम बनाया हुआ है कि इसमें अगर तीन एटम के साथ एक एटम कवर्ड करे, अंदर जो स्पेस होगा vacant, that is called tetrahedral void कहलाता है। अगर थ्री एटम को नीचे देखिए व्हाइट वाले थ्री एटम दिख रहे हैं आपको, और ऊपर से थ्री एटम कवर कर ले उस वॉइड को, शेयर करें आपस में, that is called octahedral void is form. तो इसके Radius of Void, वॉइड जो खाली जगह है स्पेस, उसके रेडियस को अगर स्फीयर मान के अगर हम चले उस वॉइड को, उसका रेडियस से और खासकर Radius of Atom, इस एटम के रेडियस में क्या रिलेशनशिप है। सबसे पहले अगर आप सीसीपी और एससीपी में आएंगे तो याद रखना है कि radius of tetrahedral void equal to zero point two two five R, मतलब Radius of Atom एटम के point two two five R के बराबर होता है। अगर आप ऑक्टाहेड्रल वॉइड की बात करेंगे point four one four R के बराबर होता है। खासकर सीसीपी, एससीपी, एफसीसी जहां कोई आएगा तो आप इस तरह से रिलेशनशिप को देख सकते हैं। दूसरी बात, अगर हम क्यूबाइड, क्यूबिक, क्यूबिक वॉइड की बात करते हैं, अगर क्यूबिक स्ट्रक्चर फॉर्म करता है, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक की बात कर रहा हूँ बीसीसी कंडीशन में या सिंपल क्यूबिक में, तो वॉइड का जो रेडियस होता है वो point seven three two R के बराबर होता है। मतलब अगर हमें Radius of Atom निकालना है तो Radius of Void निकाल सकते हैं, Radius of Void में मालूम है आपको Radius of Atom निकाल सकते हैं। इस फॉर्मूले का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा किया जाता है। आगे देखिए यहाँ पे अगर ट्रायंगुलर वॉइड है तो उसका रिलेशनशिप क्या होता है, zero point one five five R. तो याद रखिए ये सब चीज़ें आपको याद करनी पड़ेगी फॉर कॉम्पिटिटिव प्रोफाइल में, डायरेक्ट क्वेश्चन इसमें से पूछे जाते हैं। यहाँ पे देखिए साफ लिखा हुआ larger the ions from the packing, smaller ions occupy the suitable voids. Actually cation anion जब बनते हैं तो अक्सर देखा गया है कि एनायन लैटिस साइट पे पाए जाते हैं। लैटिस साइट का मतलब है कि नंबर ऑफ एटम जो थ्री डायमेंशनल पर, इसको लैटिस साइट कहता है। तो हम सर्किल में, स्फीयर में जो रिप्रेजेंट करते हैं वो बेसिकली एनायंस होते हैं, because anion का साइज बड़ा होता है। उसके बाद जो उसकी वजह से अरेंजमेंट की वजह से जो वॉइड प्रेजेंट होते हैं, जैसे triangular void, tetrahedral void, octahedral void, three dimension में अगर आप आएंगे उस वॉइड पे जाके केटायन क्या होता है वो बैठ जाते हैं। तो इससे हम Radius ratio की ये इस तरह से हम देख सकते हैं कि वॉइड से हम रेडियस और Radius of Atom निकाल सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आपका Radius ratio, जो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए यूजफुल होता है, वो कहता क्या है, रेडियस ऑफ स्मॉलर आयन, हो सकता है केटायन हो सकता है एनायन हो, रेडियस ऑफ लार्जर आयन, हमेशा स्मॉलर को टॉप पे रखेंगे, बॉटम पे रखेंगे इसको। तो अक्सर देखा गया केटायन का साइज छोटा होता है, एनायन का साइज हमेशा बड़ा होता है। तो R plus upon R minus, ये आर आपको बेसिकली क्या है, रेडियस ऑफ Radius ratio है इसका, स्मॉलर केटायन और एनायन का रेशियो। इसके कुछ अपने रूल होते हैं। अगर हम Radius ratio को देखें, लेस देन अगर ज़ीरो पॉइंट टू टू फाइव के बराबर आएगा, इसका मतलब इसका रेशियो अगर ज़ीरो पॉइंट टू टू फाइव से कम आता है तो वैसे कंडीशन में सीसीपी एससीपी स्ट्रक्चर होते हैं, और ट्रायंगुलर वॉइड्स अगर प्रेजेंट तो कोऑर्डिनेशन नंबर थ्री होता है। इसका एग्जांपल है बी टू ओ थ्री।
और वैसे भी आप फॉर्मूले के हिसाब से जानते ही, पढ़ भी चुके हैं कि नंबर ऑफ एटम कैसे निकालते हैं। इसका तरीका ये होता है कि अगर नंबर ऑफ आपका ऑक्टाहेड्रल वॉइड अगर एन है, टेट्राहेड्रल वॉइड हमेशा टू एन होगा। एन का मतलब नंबर ऑफ एटम, वही आपका एनायंस की बात, नंबर ऑफ एनायंस कितने सीसीपी पे एफसीसी पे प्रेजेंट है, उसको एन से रिप्रेजेंट करेंगे। ऑक्टाहेड्रल वॉइड एन के बराबर होगा, नंबर ऑफ एटम के बराबर होता है, टेट्राहेड्रल हमेशा डबल होते हैं। अब रहा सवाल कोऑर्डिनेशन नंबर निकालते हैं, कहते हैं भैया केटायन का कोऑर्डिनेशन नंबर जब भी निकालेंगे आप तो नंबर ऑफ एनायन जितने टच करते हैं उसको that is called coordination number, जो मैं प्रीवियस वीडियो में बता भी चुका हूं आपको। और एनायंस का कोऑर्डिनेशन नंबर निकाला तो कितने केटायंस उसको टच करते हैं, that is called coordination number that anions कहलाते हैं। इस तरह से कहता है Radius ratio अगर आपका देखिए more than point two two five less than point four one four, तो ऐसे कंडीशन में सीसीपी एससीपी वगैरह पाए जाते हैं। टेट्राहेड्रल वॉइड का कोऑर्डिनेशन नंबर चार होते हैं। इसका example zinc sulphide, silver chloride, silver bromide, silver iodide, calcium fluoride, sodium oxide. अगर आपका Radius ratio point four one four, देखिए आगे बढ़ गए, पॉइंट फोर वन फोर से आपका ज़्यादा हो और पॉइंट सेवन थ्री टू से कम हो, तो ऐसे कंडीशन में CCP SCP structure, but octahedral void यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स हो जाता है। NaCl के लिए अगर हम बात करें सिक्स टू सिक्स पाया जाएगा, NaBr का, KCl का, KBr का, RbCl का, ये एग्जाम्पल है। अगर आपका Radius ratio वन से वन से वन के बराबर हो या ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री टू और वन के बीच में लाई करते हैं, तो वैसे कंडीशन में सिंपल क्यूबिक कहते हैं। इसमें क्यूबिक वॉइड पाए जाते हैं, that is coordination number equal to. इसके एग्जांपल है सीजियम के हैलाइड जितने मिले आपको सीजियम एटम के, caesium chloride, caesium bromide, caesium iodide, ये मिल सकते हैं। अब types of ionic solids पर अगर हम बात करें तो नंबर वन पे आता है, देखिए आपके पास यहाँ पे प्रेजेंट है रॉक साल्ट स्ट्रक्चर, इसको NaCl type कहते हैं। तो NaCl type, actually NaCl types के बहुत सारे और भी सॉल्ट पाए जाते हैं, उसका कोऑर्डिनेशन नंबर याद रखना है सिक्स सिक्स टू सिक्स होता है। Radius ratio की बात करें इसका पॉइंट फोर वन फोर से ज़्यादा होगा और पॉइंट सेवन थ्री टू से कम होगा, इन दोनों के बीच में लाई करेगा। इसका फॉर्मूला ये भी होगा। एनायंस हमेशा कॉर्नर पे पाए जाएंगे और फेस सेंटर्ड पे याद रखना है, एनायंस हमेशा कॉर्नर पे या फेस सेंटर्ड पे, और बॉडी सेंटर्ड पे खाली आपको केटायन मिलेगा। तो ऐसे कंडीशन में आप ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स को देख, तो आप याद रखिए आपको body centred cubic plus face centred दोनों चीज़ें एक साथ पाई जाएंगे। बॉडी पे हमेशा केटायन मिलेगा और एज पे केटायन मिल सकता है। ऑक्टाहेड्रल वॉइड इसमें हंड्रेड परसेंट पाए जाते हैं। इसमें कहता है कि एनायंस का रेडियस, क्योंकि एनायंस ही नंबर ऑफ एटम को रिप्रेजेंट करता है, उसका एज लेंथ से रिलेशनशिप यहाँ पे दिया है एक यूनिट सेल के अंदर। Anions is equal to root two A by four होता है। इसमें चार एनायन और चार केटायन पाए जाते हैं। तो R plus R radius of cation plus radius of anion equal to A by two, ये फॉर्मूला आपको याद करना है। नंबर ऑफ जेड का मतलब होता है number of particle in unit cell, तो इसमें चार एटम पाए जाएंगे। इस तरह से आप आगे बढ़ते जाएंगे, कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स होगा। तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ, अगर फॉर्मूला दिया आपका ए ए बी, कोई केटायन है कोई एनायन है, उसका number A two P two दिया है, तो coordination number of A coordination of B का रेशियो हमेशा बी अपोजिट ए, बी के B number of B atom upon number of A atom, A के कितने एटम प्रेजेंट, दोनों का रेशियो होता है। कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स फोर anion, अगर मान लीजिए हमारे पास कंपाउंड है एल टू थ्री, उसका कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स दिया हुआ है, तो हमें कोऑर्डिनेशन नंबर ऑक्सीजन का निकालना, तो कैसे निकालेंगे? तो इसी फॉर्मूले पे देखिए पुट किया है, ए का कोऑर्डिनेशन नंबर यहाँ सिक्स था, ऑक्सीजन का कोऑर्डिनेशन नंबर हमें नहीं मालूम है, तो अब देखिए यहाँ पर रेशियो क्या लिया, ऑक्सीजन का एटम कितना था यहाँ, बी लिया हमने थ्री, ए कितना लिया हमने two, three by two, coordination number equal to four. इसे कोरंडम भी, कोरंडम भी कहते हैं एल टू थ्री को।
सेकंड टाइप स्ट्रक्चर इसको कहलाता है जिंक ब्लेंड या ZnS टाइप स्ट्रक्चर। इसमें देखिए इसका Radius ratio क्या पॉइंट टू टू फाइव और पॉइंट फोर वन फोर के बीच में लाई करेगा। पॉइंट टू टू फाइव से बड़ा होगा, पॉइंट फोर वन फोर से छोटा होगा। इसका फॉर्मूला ए बी होता है, बिल्कुल डायमंड की तरह स्ट्रक्चर इसका पाया जाता है। इसको सेफेराइट, सेफराइट भी कहते हैं, सेफरिलाइट कहते हैं, सेफरिलाइट भी कहते हैं। अगर एनायंस की बात करें तो एनायन सीसीपी एफसीसी में कॉर्नर्स या फेस सेंटर्ड पाया जाएगा, बट केटायंस इस केस में जिंक ब्लेंडी टाइप में टेट्राहेड्रल वॉइड पे पाए जाते हैं या बॉडी डायगोनल्स पे पाए जाते हैं। इस तरह से आपको चीज़ें ये लर्न करनी पड़ेगी और कोई तरीका इसका नहीं है, क्योंकि थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर इसको एक्सप्लेन करना आसान नहीं होता। Z equal to four, number of atom चार पाए जाएंगे, coordination number four is to four पाया जाएगा, मतलब केटायन का भी फोर एनायन का भी फोर होगा। इसका स्ट्रक्चर आप कोऑर्डिनेशन नंबर शो कर सकते हैं, बट उसके लिए हमें थ्री डायमेंशनल डायग्राम की जरूरत पड़ती है। रूटिलाइट, रूटाइल भी इसका एग्जाम्पल है, टी आई ओ, टिटानियम ऑक्साइड इसको ले सकते हैं। वुडसाइट स्ट्रक्चर भी कहते हैं यहाँ पे जेड एन एस का। इसमें सल्फाइड आयन जो है एस सी पी पाया जाता है, जेड इक्वल एटम यहाँ पे सिक्स हो जाते हैं। Fluorite structure calcium C F two, ये आपका थर्ड टाइप है, ये भी टू फार्मूला होता है इसका। इसका cation C C P cubical close packing structure corners पे पाए जाएंगे और फेस सेंटर्ड पाए जाएंगे, बट एनायंस इसका टेट्राहेड्रल वॉइड पे पाया जाएगा। जैसा कि मैंने पहले बता चुका हूँ कि कहीं कहीं पे केटायन आपको वॉइड पे, कहीं पे एनायंस वॉइड पे पाए मिलते हैं। ये डिपेंड करता है साइज और नंबर पे। अगर नंबर ऑफ एनायंस आपके कम है तो वैसे कंडीशन ज़्यादा है या कम है, उस पर डिपेंड करता है। टेट्राहेड्रल वॉइड यहाँ पे हंड्रेड परसेंट पाया जाता है। केटायंस यहाँ चार होते हैं, एनायंस यहाँ आठ होते हैं। इसका मतलब क्या है, कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा इसका, फोर इज टू एट। इसका मतलब है कि इसका Z number formula A B two equal to four, cation coordination of cation equal to eight, anion equal to four. इसका मतलब एक कैल्शियम के साथ आठ फ्लोरीन एटम कंबाइन अटैच्ड होते हैं थ्री डायमेंशनल लैटिस में, और एक फ्लोरीन के साथ चार कैल्शियम एटम अटैच होते हैं। इसका ratio two is to one ratio में पाया जाता है। सेकेंड टाइप स्ट्रक्चर में आएंगे, that is called anti fluorite structure. Anti fluorite का फार्मूला ए टू बी होता है, इसका एग्जाम्पल एन ए टू ओ है। इसमें एनायन सीसीपी लैटिस पर केटायंस यहाँ पे टेट्राहेड्रल वॉइड पे हंड्रेड परसेंट, इसमें टेट्राहेड्रल वॉइड खाली पाया जाता है। नंबर ऑफ एटम इसके फोर होते हैं, केटायंस के फोर, एनायंस के एट हो जाते हैं इस कंडीशन में। इसका मतलब फोर का मतलब है इसके साथ एक सोडियम के साथ चार ऑक्सीजन अटैच्ड होंगे, एक ऑक्सीजन के साथ आठ oxygen atom, anti fluorite, fluorite के जस्ट अपोजिट यहाँ पे प्रेजेंट है। आखिरी स्ट्रक्चर है सी एस सी एल टाइप। देखिए यहाँ पे इसका जो Radius ratio आप पाएंगे वन और पॉइंट सेवन थ्री टू के बीच में लाई करेगा। इसका एनायन सिंपल क्यूबिक मतलब कॉर्नर्स पे पाए जाएंगे और केटायंस क्यूबाइड क्यूबिक वॉइड्स पे पाए जाते हैं, क्यूब के अंदर जो वॉइड्स है उसके अंदर पाए जाएंगे। Lattice of cations also said to be simple cubic भी कहते हैं। इसका वन यूनिट होता है, एक केटायन और एक एनायन होता है, इसलिए कोऑर्डिनेशन नंबर इसका एट टू एट ही होगा सिंपल। ये बीसीसी स्ट्रक्चर होते हैं। इसका देखिए radius of cation plus radius होना, ये फॉर्मूला सब जो बॉक्स में दिया हुआ है उसको बिल्कुल याद करना, root three by A, radius of cation radius of anion का रिलेशनशिप यहाँ पे दिया हुआ है। आयनिक कंपाउंड बीसीसी हुआ तो जेड इक्वल टू वन लेते हैं। मेटल अगर मॉलिक्यूल फॉर्म में तो बीसीसी जेड, अगर मॉलिक्यूल के फॉर्म में, आयनिक कंपाउंड के फॉर्म में तो BCC Z equal to one लिया जाता है। मेटल और मॉलिक्यूल के फॉर्म में जेड इक्वल टू टू लेते हैं number of atom. Coordination number eight is to eight मतलब एट सोडियम, एट, एट सी, एट सी, एक सीजियम से आठ क्लोरीन एटम अटैच्ड होंगे और एक क्लोरीन एटम से आठ सीजियम एटम अटैच्ड होंगे।
अगला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप गौर कीजिएगा, जैसे जैसे Radius ratio बढ़ रहा है कोऑर्डिनेशन नंबर भी इंक्रीज कर रहा है, इस तरह से कोऑर्डिनेशन नंबर पे आपको ध्यान देना है। अगला जो एक पॉइंट पार्ट है वो spinal structure, जो आपको एनसीईआरटी में नहीं मिला है कॉम्पिटिटिव प्रोफाइल के लिए बेसिकली। इसका फॉर्मूला होता है A B two O four होता है। ए याद रखिएगा बाईवैलेंट कैटायन होते हैं और बी आपको ट्राईवैलेंट कैटायन प्रेजेंट होते हैं। ए में आपको मिलेंगे, A is a bivalent cation मतलब टू पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट होगा, और बी आपको ट्राइवेलेंट कैटायन होंगे, और ऑक्सीजन यहाँ पे देख रहे हैं minus two charge. Oxygen CCP lattice पे एनायंस प्रेजेंट होता है। कैटायन देखिए कहाँ प्रेजेंट होता है, जाहिर सी बात है वॉइड्स पे होंगे। वॉइड्स का that is called tetrahedral void पे आपको कैटायन ए टू प्लस पाया जाएगा और ट्राई, ट्राई पॉजिटिव कैटायन जो आपको ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स पे पाए जाएंगे। कहते हैं टेट्राहेड्रल वॉइड्स अगर हम देखें यहाँ पे तो टेट्राहेड्रल वॉइड्स यहाँ पे देखिए one by eight into hundred, twelve point five percent, octahedral void two by four into hundred. आपको ये इसके इस रेशियो के रेशियो से निकाला गया है परसेंटेज। अगर हम देखें ये वन बाई एट हो गया। टेट्राहेड्रल वॉइड हम जानते हैं कि डबल होता है एटम के। अगर एटम आपका ऑक्सीजन है यहाँ पे, ऑक्सीजन कितने चार एटम प्रेजेंट थे, तो चार का मतलब या टेट्राहेड्रल वॉइड होता है टू एन फार्मूला होता है, तो टू इंटू फोर एट, तो one by eight into hundred. और हम जानते हैं कि octahedral void same number of atom के बराबर होते हैं, तो ऑक्सीजन यहाँ पे चार है आपका, तो कितने टू है बराबर two by four into hundred. तो इस एटम के रेशियो से ये नंबर ऑफ एटम को रिप्रेजेंट कर रहा है ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन यहाँ पे चार प्रेजेंट, चार is a number of atom, तो चार अगर नंबर ऑफ एटम प्रेजेंट होगा इस केस में तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं चार नंबर ऑफ एटम प्रेजेंट है टेट्राहेड्रल वॉइड, तो नंबर ऑफ एटम चार प्रेजेंट है तो टेट्राहेड्रल वॉइड आपके आठ हो जाएंगे और ऑक्टाहेड्रल वॉइड आपके चार ही रहेंगे, उसी के रेस्पेक्ट में परसेंटेज यहाँ पे निकाला गया है। अगला बहुत important structure that is called inverse spinal structure, F E three O four formula है। एफ ई थ्री ओ फोर यहाँ पे देखिए डाई पॉजिटिव और ट्राई पॉजिटिव दोनों कैटायन पाए जाएंगे। फॉर्मूला देखिए एक्चुअली स्प्लिट करके ऐसे लिखते हैं, एफ ई टू प्लस और F E two O dot four, F E पे यहाँ थ्री प्लस ट्राई पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे डाई पॉजिटिव चार्ज है। डाई पॉजिटिव जो ऑक्टाहेड्रल वॉइड पे पाए जाते हैं, ट्राई पॉजिटिव इक्वली जितना टेट्राहेड्रल वॉइड में उतने ऑक्टाहेड्रल वॉइड में भी पाए जाएंगे। इसका भी परसेंटेज हम निकाल सकते हैं उसी फॉर्मूले से। देखिए यहाँ पे अगर नंबर ऑफ एटम हमारा एक्स है तो टेट्राहेड्रल वॉइड हमारे टू एक्स हो जाएंगे, ऑक्टाहेड्रल वॉइड हमारे एक्स हो जाएंगे या एन हो जाएंगे जो भी हम लेते हैं। तो ए टू प्लस देखिए यहाँ पे ए कितना हमारे पास एक एटम है तो वन बाई फोर कहाँ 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 पाए जाते हैं एटम, ऑक्टाहेड्रल वॉइड पे। एटम कितना प्रेजेंट है, चार ऑक्सीजन, तो one by four into hundred. B three plus में अगर आप आते हैं, बी थ्री प्लस यहाँ पे कौन है, तो बी आपके पास एफ ई टू है, तो F E two, F E two के थ्री प्लस चार्ज की बात करता है, टेट्राहेड्रल वॉइड ऑक्टाहेड्रल वॉइड दोनों पाए जाते हैं। तो टेट्राहेड्रल में वन बाई फोर लेंगे नंबर ऑफ atom one by four, और लेकिन ऑक्टाहेड्रल में आते ही वन बाई एट हो जाएगा बिकॉज डबल हो जाते हैं टेट्राहेड्रल वॉइड में। टेट्राहेड्रल वॉइड में डबल होते हैं, ऑक्टाहेड्रल वॉइड में सेम रहते हैं। तो one by four into hundred equal to twenty five percent, one by eight. इस तरह से हम परसेंटेज ऑफ वॉइड्स कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन देखिए दिया हुआ है, what should be the minimum possible radius of cation and what should the octahedral voids according to the radius ratio anions. अब यहाँ एनायंस का रेडियस दिया हुआ आपके पास पिकोमीटर में दिया हुआ है, ये पीएम है पिकोमीटर, 200 पिकोमीटर। तो हमें देखना पड़ेगा minimum possible radius ratio cations octahedral voids radius of anions.
केटायन एनायंस का रूल क्या होता है? फॉर ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स के लिए formula R one R plus upon R minus equal to zero point four one four. तो यहाँ पर जाहिर सी बात है एक हमारे पास दिया हुआ है, क्या दिया, एनायंस का रेडियस दिया हो तो केटायन का रेडियस आप फाइंड आउट कर सकते हैं, 200 से मल्टीप्लाई करके निकाला गया। What should be the maximum possible radius of an ion in the formula packing cations x picometre दिया हुआ है इन टेट्राहेड्रल वॉइड। अब यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन हमारे पास दिए हुए हैं, दैट इज चार ऑप्शन प्रेजेंट है हमारे पास। Maximum possible tetrahedral void, tetrahedral void का रिलेशनशिप क्या है, radius ratio R plus R minus equal radius ratio होता है। तो Radius ratio यहाँ पे आपके पास ऑक्यूपाई कैटायंस एक्स पिकोमीटर दिया हुआ है, इसका रेडियस दिया हुआ है कैटायंस का, तो एनायंस का हमें रेडियस निकालना है। तो यहाँ पे देखिए radius ratio of cation is equal to minimum, R minus is maximum, R minus बड़ा होगा जाहिर सी बात है, R minus equal to x picometre by zero point two two five R लेते हैं। तो ये सब फार्मूला बेस्ड है, फार्मूला अगर आपको याद होगा तो आप आसानी से कर सकते हैं। आगे अगर आप देखें तो यहाँ पर relationship between radius cation and radius of anion lattice constant की बात कर रहे हैं। टेट्राहेड्रल वॉइड में याद रखिएगा ये फार्मूला दिया हुआ है, zinc sulphide A B two A two B type structure, distance हमेशा R plus R plus R minus होता है। आर प्लस आर माइनस का relationship A equal to root three by four derive किया गया। तो आपको डेरिवेशन की जरूरत नहीं, आपको फॉर्मूला याद करना है। ऑक्टाहेड्रल वॉइड में आएंगे R plus R minus equal to A by two हो जाता है। तो radius of cation is proportional radius ratio, anion is inversely proportional radius ratio, इस तरह से आप देख सकते हैं। परफेक्ट पैकिंग जब होगा तो radius of anion equal to होगा A by two root two. Question perfect packing लफ्ज़ अगर कहीं लिखा तो anion equal to A by two root two होगा। यहाँ क्वेश्चन दिया हुआ देखिए R minus equal to hundred picometre, N A C L type structure है, तो केटायन बताइए क्या होगा। एन ए सी एल में पता है आपको ज़ीरो पॉइंट फोर वन फोर से ज़्यादा होता है और ज़ीरो पॉइंट, तो ये मैक्सिमम मैक्स मिनिमम लिमिट और मैक्सिमम लिमिट दोनों दे रहे हैं प्लस और माइनस का। मिनिमम लिमिट ज़ीरो पॉइंट फोर वन फोर और ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री टू के बीच में लाई करता है। तो यहाँ पे केटायन आप निकाल सकते हैं, दोनों पॉसिबिलिटी हो सकती है, तो उन दोनों पॉसिबिलिटी यहाँ पे निकाला गया है। क्यूबिक वॉइड में आएंगे तो cations at body centred R plus R two R plus R minus equal to root three A के बराबर होता है, तो R plus R minus equal to A by three. ये फॉर्मूला सब आपको याद करना पड़ेगा तभी आप कर पाएंगे। और थोड़ा प्रॉब्लम इसमें रूट की प्रॉब्लम आती है, तो रूट की प्रॉब्लम को आसान करने का तरीका है, जैसे cube root of cube root root two निकालना तो वन पॉइंट टू फाइव याद कर लीजिए, क्यूब रूट ऑफ थ्री निकालना वन पॉइंट फोर और क्यूब रूट ऑफ फाइव तो वन पॉइंट सेवन थ्री। तो इस चीज़ को लर्न कर लेंगे तो कैलकुलेशन आपके लिए आसान हो जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। आप इसे देख के खुद भी समझ सकते हैं, फार्मूला बेस्ड है पूरा, ये फार्मूला आपको याद करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। कॉम्पिटिटिव प्रोफाइल में डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, इसमें से इसी फार्मूले पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आई होप आप इस चीज़ को बेटर तरीके से समझने की कोशिश कर सकते हैं और इसे नोट ज़रूर करें, नोट करेंगे आपको ज़्यादा फायदा होगा। Thank you.